कि तरह है जब शिकंदर ने भारत के ओपर आत्रमन किया तो इस्तिती खराब हो बही है कि चानक के सारे राजाओं के पास गया और वहां से वह नर्णस होके लोटा तो जब वह आखरी सबसे बड़ा राजा जो था ध्रहंचोपेश के अंदर है मुसल्मानों कि इस की एक राजनितिक रूप से भी बहुत बुरी है और सामाος जी की रीटियंग उसकी बहुत बुरी है कुछ राजनितिग्यों का शिकार और कुछ एक वोड बैंक बनके रह जाने वाली स्किति मुसर्बाटी रहने अपने लीडर को वोड देता है उस लेविल के ऊपर उसकी सत्था में भागीदारी नहीं हो और हिंदुस्तान के अंदर जब उनके उस इस्तिति में जब राजनित किस्तिति के अंदर आगे बढ़ना चाहता है तो उस में तुम वहां एक नजीट